वेलकम गाइस, अभी हम लोग अल्टरनेटिंग करंट में आ, कैलकुलेट करने वाले हैं एवरेज पावर को, यानी कि पावर कैलकुलेट करने वाले हैं अल्टरनेटिंग करंट सर्किट में, ठीक है। और अभी हम लोग power factor के बारे में भी जानेंगे, ठीक है। और पावर बराबर I R M S E R M S cos phi कैसे आ जाता है, ये इक्वेशन वगैरह, ये सारा चीज़ हम लोग समझेंगे अभी, ठीक है। देखा जाए ज़रा सा अच्छे तरीके से बात करते हैं। उम्मीद करते हैं आपने हमारा जो पिछला और भी वीडियोज़ है, दो वीडियोज़ और जो है उसको ज़रूर देख लिया होगा, जिसमें कि हम लोगों ने एवरेज वैल्यू कंप्लीट ये कैलकुलेट किया था, ई एम एफ का एवरेज वैल्यू कितना होता है, ई बराबर E naught sine omega T, तो इस इक्वेशन के मदद से ही, तो और साथ ही साथ ये कैलकुलेट किया था ई आर एम एस बराबर E naught by root two ना, I R M S बराबर I naught by root two. ये सब वीडियो आपने देख लिया है तब तो फिर ठीक है। चलो देखो, सबसे आ, भारी इंटीग्रेशन यहाँ पर यूज़ होने वाला है, ठीक है। तो integration by M Anwar YouTube पर सर्च करके मेरा अगर इंटीग्रेशन का भी वीडियो देखे हुए तब तो अच्छी बात है, ठीक है। चलो देखो स्टार्ट करते हैं, समय आपका बर्बाद नहीं करते। अच्छा, एवरेज पावर कैलकुलेट करना है। पावर, पावर का फॉर्मूला आपने करंट इलेक्ट्रिसिटी में भी पढ़ा होगा। पावर बराबर होता है current into voltage, I into E M F, ऐसे भी बोल सकते हो, ठीक है। या फिर आई स्क्वायर आर भी होता है ना, वी स्क्वायर बाय आर भी होता है ना, या आई इंटू ई एम एफ या करंट इंटू वोल्टेज भी होता है ना। अच्छा ठीक है, तो हम लोग करंट इंटू वोल्टेज वाला कॉन्सेप्ट का इस्तेमाल करके अभी निकाल लेंगे। देख बहुत ईजी है, देखा जाए तो देखा जाए क्या कहते हैं, क्या कर लेते हैं, मान लिया जाए हमारे पास एक इक्वेशन है, लेट ई एम एफ बराबर क्या कहते हैं, इक्वेशन दिया हुआ है, ई बराबर है E naught sine omega T, यानी कि ई एम एफ जो है वो हमारे पास कितना है, ई बराबर E naught sine omega T. And मान लेते हैं, एंड मान लेते हैं करंट बराबर दिया हुआ है I naught sine omega T, ठीक है। अच्छा, इसमें ना याद होगा कभी मैंने आप लोगों को बताया था एक फेज डिफरेंस के बारे में, फेज कांस्टेंट के बारे में, फेज डिफरेंस के बारे में ना, पहला ही लेक्चर जो था एसी का उसी में। तो क्या चीज़ होता था, जैसे कि अगर मान लिया जाए कि इसका फेज है ओमेगा टी, तो करंट का फेज मान लेते हैं, क्या बोलते हैं अलग, ताकि एक जनरल इक्वेशन हमको मिल जाए। इसका फेज है, फेज कांस्टेंट है फाई, यानी कि जो इनिशियल एंगल, यानी कि फेज कांस्टेंट आखिर ये है क्या, इनिशियल एंगल एरिया वेक्टर और मैग्नेटिक फील्ड के बीच का ना, जब कॉइल रोटेट कर रहा हो तब मैग्नेटिक फील्ड में एसी जनरेटर पर ही आधारित है ये सारा चीज़, तो इसके बारे में पढ़ा चुका है मैंने। तो यानी कि करंट का फेज आगे और ईएमएफ का फेज पीछे, तो ऐसे लिख सकते हैं कि here current is leading The voltage by phase क्या फाई, फाई फेज से करंट जो है वो लीड कर रहा है किसको, ईएमएफ को। मान लिया ऐसे जनरली एक इक्वेशन बना दिए ताकि क्या हो सके, आ, एकदम एक जनरल टर्म आ सके, ठीक है। जैसे अगर हम मान लिया जाए ई बराबर E naught sine omega T लिखते, आई बराबर I naught sine omega T लिखते, और तब तो फिर क्या होता है, इसका फेज और इसका फेज सेम रहता, ईएमएफ और करंट का फेज सेम रहता, तब उसके लिए एवरेज पावर आ जाता ना। तो एक कंडीशन के लिए हो गया ना वो कि जब दोनों का, आ, फेज सेम है तब के लिए एवरेज पावर। लेकिन हम क्या किए ना कि इसमें का फाई ऐसे जोड़ दिए, मान लिया जाए इसका एंगल अगर 60 डिग्री है तो इसका एंगल टोटल ये और ये मिला के 90 डिग्री है, ठीक है। तब कैसे आप निकालोगे, तो एक जनरल टर्म निकाल लेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद जब कभी भी अगर क्या बोलते हैं ईएमएफ का, आ, फेज अगर ओमेगा टी और करंट का भी फेज अगर आई बराबर I naught sine omega T होगा, उस स्थिति में फाई का मान क्या हो जाएगा, जीरो। अगर फाई का मान जीरो होगा तो ये भी ओमेगा टी, ये भी ओमेगा टी, ठीक है ना। तब तो जो फार्मूला जहाँ आएगा उस फार्मूला में जहाँ पर भी फाई टर्म रहेगा वहाँ पे जीरो कर देंगे अगर, तो इसका मतलब हो जाएगा इसका भी फेज ओमेगा टी, इसका भी फेज क्या ओमेगा टी, नहीं समझ रहे, एक जनरल टर्म बना लेंगे हम लोग। तो चलो देखो बस करते हैं, बहुत भारी सा मैथमेटिकल कैलकुलेशन यहाँ लगेगा, फिजिक्स में समझ लो तो सबसे ज़्यादा बड़ा लगने वाला है। तो चलो यहाँ ठीक है, वी नो क्या जानते हैं भाई हम लोग कि पावर का जो फार्मूला होता है, पावर बराबर, पावर बराबर क्या फार्मूला होता है, करंट इंटू ईएमएफ लिख सकते हैं, या करंट इंटू वोल्टेज भी होता है, आई इंटू ईएमएफ या I into V, current electricity में भी आपने पढ़ा है। तो पावर बराबर आई इंटू क्या है, ईएमएफ करना है हम लोग को। तो पावर बराबर बहुत लंबा जाएगा ये, पावर बराबर करंट का इक्वेशन रख देते हैं, I naught sine omega T plus phi, ये एंगल में है, गुना कर देते हैं, ये टोटल टर्म के साथ गुना है ये वाला, है ना, ऐसा नहीं कि एंगल के साथ गुना है, टोटल टर्म के साथ। क्या है भाई, ई का ईएमएफ का मान E naught sine omega T, ठीक, ये भी किया है, कहाँ है, एंगल में है। चलो देखो अब आप आगे बात करते हैं, तो आई नॉट ई नॉट एक साथ इसको कर सकते हैं, चलो करेंगे। नाउ एक बात देखो, तो हम लोग एक चीज़ नोटिस कर रहे हैं कि जो पावर है ना मेरा, वो फंक्शन है किसका, टाइम का। पावर किसका फंक्शन है, टाइम। टाइम ही वेरिएबल है, समय बदलेगा तो पावर बदलेगा, समय बदलेगा तो पावर बदलेगा। तो पावर जो है टाइम का फंक्शन है, तो पावर का जो एवरेज वैल्यू निकालना होता है, मैथमेटिकल कैलकुलेशन क्या कहता है कि एवरेज वैल्यू अगर निकालना है तो आपको इंटीग्रेशन करना पावर पड़ेगा पावर का ही, चूँकि पावर टाइम का फंक्शन है तो पी या डी टी, ठीक है। अच्छा, उसके बाद क्या करना है, इंटीग्रेशन ऑफ डी टी। और एवरेज पावर क्यों कैलकुलेट कर रहे हैं आप एक कंप्लीट साइकिल के लिए। कंप्लीट साइकिल का मतलब ये होता है टी बराबर जीरो टू टी बराबर कहाँ तक, टाइम पीरियड जहाँ तक है ना, क्योंकि एक टाइम पीरियड में ही ना कम, साइकिल कंप्लीट होता है। तो टाइम कहाँ से कहाँ तक, जीरो से टाइम पीरियड तक, जीरो से टाइम पीरियड तक, कैपिटल टी तक, ठीक है। अब इसको ज़रा सॉल्व करना होगा तो हम लोग को दिमाग लगाना पड़ेगा भाई। तो एवरेज पावर बराबर बहुत लंबा चौड़ा जाएगा यार। N T, N C R T में तो बोल दिया ये, ये वो, वो कट जाएगा, ये, ये आंसर हो जाएगा। <laughs> तो चलो देखो हम्म, क्या करें अब। देखो पावर का ये जो है फॉर्म आया जो मान, उसको बैठा देते हैं यहाँ पर। तो क्या हो गया, आई नॉट, ठीक है, sine omega T plus phi, अच्छा उसके बाद गुना में E naught sine omega T, ठीक है। अच्छा उसके बाद यहाँ बात करें अगर तो जीरो से लेके कैपिटल टी तक, और बटे में बात करें तो डी टी का इंटीग्रेशन जीरो से लेके कहाँ तक, कैपिटल टी तक, और ये डी टी था जैसे तो ये डी टी रहेगा। अब इसमें पावर एवरेज ना, तो देखो आप आई नॉट और ई नॉट एक साथ ध्यान से गड़ाए रखना इंटीग्रेशन। अब बायो वाले थोड़ा एकदम लंबा सांस ले लो, <laughs> फिर देखो चलो आई नॉट ई नॉट को एक साथ कर लेते हैं। इंटीग्रेशन वाला मेरी, मेरा वीडियो नहीं देखे होगा ना तब तो सवाल ही पैदा नहीं होता समझ में आने का, ठीक है। अब फिर मेरे ऊपर कोई दोष मत ठहराना बाबू। तो integration by M Anwar search करके देख लो। तो ये हो गया, ये और ये मल्टीप्लाई हो गया, तो ये हो जाएगा कितना, साइन ओमेगा टी, और ये गुना हो जाएगा ना प्लस फाई और गुना में साइन ओमेगा टी, ठीक है, डी टी भैया, ठीक है। अच्छा आई नॉट भी रख दिए, ई नॉट भी रख दिए, साइन वाला भी वैल्यू रख दिए, आइए साइन वाला भी वैल्यू रख दिए, ठीक है। अच्छा ये दोनों कांस्टेंट टर्म है, इन दोनों कांस्टेंट टर्म को हम चाहे तो बाहर खींच सकते हैं, ठीक। ये डी टी का इंटीग्रेशन क्या होता है, टी जीरो से लेके कहाँ तक, कैपिटल टी तक। अच्छा पावर एवरेज पावर ना, इसको सिंपली पावर भी बोल सकते हैं बार बार, ई वी क्या लिखना। तो इन दोनों कांस्टेंट टर्म है, मैक्सिमम वैल्यू है ई करंट का और ई एम एफ का, इन दोनों को बाहर खींच लेते हैं। तो ये हो गया आई नॉट, ई नॉट बाहर आ गया, अंदर में बच गया sine omega T plus phi, इंटू क्या, sine omega T into D T. एक एक स्टेप दिखाना पड़ेगा हमको अभी, जीरो से टी, ये है upper limit minus lower limit, एक बार अपर लिमिट डाले माइनस एक बार लोअर लिमिट डाले, अच्छा ठीक है। उसके बाद पावर, ये ए भी ई बार बार नहीं लिख रहे हैं, ओहो चलो हटाओ, आई नॉड ई नॉड लिखे बिना भी नहीं रहा जाता है। तो चलो साइन, इसको फार्मूला को तोड़ सकते हैं, sine A plus B, sine A plus क्या बी, तो साइन ए प्लस बी अगर तोड़ेंगे इसको तो ये क्या हो जाएगा, sine A into cos B plus cos A into क्या साइन बी होगा ना। साइन ए प्लस बी पे इसको तोड़ दो, तो ज़रा तोड़ के देखो कैसे होता है ये। तो इसको हम लोग अगर तोड़ेंगे तो ये हो जाएगा sine A into cos B plus cos A into sine B, है कि नहीं। अच्छा ये वाला टर्म उसके साथ फिर आगे आगे बात करते हैं। ये, ये वाला टर्म मेरा टोटल यहाँ पे गुना हो गया। अच्छा अब ये इंटीग्रेशन का साइन तो है ही, जीरो से लेके टाइम पीरियड कैपिटल टी तक, इंटू ये है मेरा क्या है साइन ओमेगा टी बाबा। अच्छा अच्छा यहाँ तक तो ठीक है, ये है डी टी, और टोटल के बटे में देखो बोर्ड ही छोटा पड़ गया, टाइम पीरियड माइनस जीरो, तो ये हो गया टाइम पीरियड, ठीक है, टोटल टाइम पीरियड। अब हमको क्या करना है मालूम, अब हमको करना होगा इस साइन ओमेगा टी को इससे भी गुना और इस साइन ओमेगा टी को इससे भी गुना करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलो ज़रा गुना कर लेते हैं। तो जो पावर आएगा मेरा average power, average power ये टोटल के बटे में ना है ये टाइम, तो टाइम यहाँ आ जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया आई नॉड ई नॉड बटे time period, time period into ये सारा टर्म, ये सारा टर्म में क्या है, इस साइन ओमेगा टी को इससे भी गुना और इसको इससे भी गुना करते हैं, ठीक है। तो बड़ा सा इंटीग्रेशन जीरो से लेके कैपिटल टी तक सारा को बॉक्स में रख देते हैं ऐसे ही। तो साइन ओमेगा टी जब इससे गुना होगा तो साइन ओमेगा, ये बीच में प्लस है ना, तो ये वाला इधर वाले टर्म से भी, ये वाला इधर वाले टर्म से भी गुना हो जाएगा। तो इसको जब इससे गुना करेंगे तो साइन ओमेगा टी और ये एगो साइन ओमेगा टी, तो साइन स्क्वायर ओमेगा टी ना, साइन स्क्वायर ओमेगा टी और क्या है कॉस फाई। ये तो अपना बेचारा एंगल है, ये अलग है, ये अलग टर्म है, ये अलग टर्म है, ठीक है। अच्छा प्लस, तो ये जब इससे गुना होगा तो ये हो जाएगा साइन ओमेगा टी ना और कॉस ओमेगा टी, क्या ऐसे रह गया, और ये हो गया साइन फाई, ठीक है। अच्छा, उसके बाद ये हो गया डी टी। यहाँ तक तो इंटीग्रेशन में किए काम, अब इसको आगे बढ़ाना होगा हमको, ठीक है। तो उसको बढ़, इसको अब हम इस पर सारा फोकस करो। अब यहाँ से आगे लेकर के चलना है तो हमको थोड़ा सा जगह की ज़रूरत है, ठीक है। तो हम पहले इधर का मिटा लेते हैं और उसके बाद इस वाले इक्वेशन को यहाँ पर नज़र आएगा आपको, ये वाले इक्वेशन को यहाँ लिख लेते हैं और तो फिर आगे सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो फिलहाल तत्कालिक इसका स्क्रीनशॉट ले लो आप, लिए स्क्रीनशॉट। चलो देखो आगे देखते हैं हम लोग, इस वाले को यहाँ लिख लेते हैं, ठीक है, और उसके बाद आगे फिर से सॉल्व करते हैं। देखो हम्म, देखा जाए जरा सा, अब क्या किए, आ, वही जो एवरेज पावर आया था उसको यहाँ पे लिख दिए, ठीक है। इसको बार बार एवरेज नहीं बोलेंगे, अब अब हम पी ही बोलते हैं, ठीक है। एनसीईआरटी भी खाली इसको पी ही बोला है एवरेज पावर को, ठीक है। तो पी ही बार बार हम लिखते जा रहे हैं, आप समझ जाना, ठीक है। तो ये I naught E naught cos phi, तो यहाँ तक तो ये तो ठीक है, चलो I naught E naught, sorry I naught E naught by time period, ठीक है। उसके बाद अब एक काम करते हैं, ये बीच में प्लस साइन है ना, तो इधर का क्या करते हैं, इसके साथ अलग इंटीग्रेशन और इसके साथ अलग इंटीग्रेशन, यही होता है ना इंटीग्रेशन में। अगर बीच में प्लस है तो इसके लिए अलग, इसके लिए अलग लग जाएगा। ये डी टी इधर वाले टर्म के साथ भी आएगा, डी टी इधर वाले टर्म के साथ भी आएगा, इंटीग्रेशन इधर वाले टर्म के साथ भी रहेगा, इंटीग्रेशन इधर वाले टर्म के साथ भी रहेगा। तो देखो आप जरा सा क्या क्या कैसे कैसे होगा। अच्छा, ये वाले टर्म के लिए लिखते हैं साइन स्क्वायर ओमेगा टी और फिर कॉस फाई, ये बीच बीच में समझ लेना गुना ही है, ठीक है, इतना कॉस फाई और ये क्या डी टी इंटीग्रेशन जीरो से लेके कैपिटल टी तक, ठीक, प्लस अब इस वाले के साथ इंटीग्रेशन लगेगा, ठीक है, तो लगेगा तो इंटीग्रेशन हो जाएगा कितना, इंटीग्रेशन करना है किसका, sine omega t cos omega t into sine phi d t, zero से लेके कैपिटल टी तक, ठीक है। अच्छा, ये बड़ा सा ब्रैकेट इसीलिए दिए ताकि ये वाला सारा टर्म को पता चल रहा है कि उस टोटल डब्बा से मल्टीप्लाइड है। तो ये एवरेज पावर बराबर I naught E naught by time period, और ये वाला जो ब्रैकेट है ये वैसे ही रहेगा। अब इसमें देखो आप यहाँ पर एक अलग इंटीग्रेशन का सवाल, ये अलग इंटीग्रेशन का सवाल जैसा है, ऐसे ही काम करते हैं, ठीक है। इसमें देखो ये कॉस फाई वाला जो टर्म है, फाई तो कोई एक फिक्स वैल्यू है, यहाँ वेरिएबल तो सिर्फ टाइम है ना, तो ये फिक्स वैल्यू है, तो ये वाले कांस्टेंट टर्म को हम चाहें तो इंटीग्रेशन से बाहर निकाल सकते हैं। यही नियम होता है कि इंटीग्रेशन से आप के अंदर अगर कोई कांस्टेंट है तो उसको आप बाहर खींच सकते हो, तो इसको आप बाहर खींच लोगे अगर तो ये हो जाएगा कॉस फाई, ठीक है, और फिर अंदर में बचेगा जीरो से लेके कहाँ तक, टाइम पीरियड तक, ये हो गया साइन स्क्वायर ओमेगा टी और क्या बचा डी टी, ठीक है, प्लस इधर अगर आप बात करो तो ये साइन फाई कांस्टेंट टर्म है, इसको बाहर खींच लेते हैं, साइन फाई कांस्टेंट टर्म है, इसको बाहर खींच लिए। उसके बाद इंटीग्रेशन कहाँ से कहाँ तक करेंगे, जीरो से लेके टाइम पीरियड तक, और यहाँ बच गया साइन ओमेगा टी इंटू क्या, कॉस ओमेगा टी, और यहाँ बच गया क्या, डी टी, ये ठीक है। अच्छा, उसके बाद ये ब्रैकेट क्लोज। अब देखो आप फिर भी इसको कैसे बढ़िया बढ़िया सजाना पड़ेगा, तो आई नॉट ई नॉट बाय क्या, टाइम पीरियड। अच्छा, ये हो गया कॉस फाई। ऐसा नहीं कि हम कॉस फाई को यहाँ से बाहर निकाल सकते, नहीं, क्योंकि कॉस फाई कॉस फाई यहाँ भी रहता तब कॉमन खींचते। तो चलो ये कॉस फाई ठीक है। आ, अब आगे यहाँ पर अगर बात करें ये वाला टर्म में, तो साइन स्क्वायर इतना है, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हो, ऐसा इंटीग्रेशन पहले भी किए हुए हैं हम लोग, ठीक है। अच्छा ना, तो ये शायद टाइम पीरियड बाय टू आ जाएगा, कैपिटल टी बाई टू आएगा, और इधर का टर्म सारा जीरो हो जाएगा, देखना आप, ठीक है। यही एन सी आर टी में एक लाइन में बोल दिया है कि ये हो जाएगा टी बाई टू और ये हो जाएगा क्या, ज़ीरो, फिर कहानी ख़त्म। तो चलो देखो क्या आते हैं, इस वाले टर्म को पहले साइन स्क्वायर इतना को ऐसा इंटीग्रेशन पहले भी कर चुके हैं हम लोग, ठीक है। तो साइन स्क्वायर इतना का लिख सकते हैं one minus cos two omega T, पहले तो ऐसा करना पड़ेगा, साइन स्क्वायर इतना को वन माइनस कॉस, जैसे कि साइन स्क्वायर थीटा फार्मूला होता है, साइन स्क्वायर थीटा बराबर होता है one minus cos two theta by क्या टू, ये फार्मूला होता है, ठीक है। नहीं पता तो इसको कहीं कॉपी में आप लोग लिख के रख लो, ठीक है, काम देगा आपको, ठीक। तो साइन स्क्वायर इतना बराबर one minus cos two omega T by में क्या टू, तो ये इंटीग्रेशन जीरो से कैपिटल टी तक डी टी प्लस ये हो गया साइन फाई। आगे देखो आप यहाँ पर क्या करते हैं ना, इक्वेशन में अपने मन से दो से ऊपर नीचे गुना कर देते हैं। ऐसा गुना करने से हमको कुछ फ़ायदा मिलेगा, ठीक है। गुना करने से क्या फ़ायदा मिलेगा बताते हैं। <clears throat> टू ये बन जाएगा two sine theta cos theta बराबर साइन टू थीटा, तो two sine omega T into क्या कॉस ओमेगा टी। <clears throat> और ये हो गया डी टी। अच्छा ठीक है, तो चलो पूरा ब्रैकेट, ये ब्रैकेट, ये ब्रैकेट क्लोज। अच्छा अब आगे पावर बराबर I naught E naught by capital T cos phi. Bio वाले को अगर ये सब समझ में आ रहा हो ना तो एक लाइक बटन जरूर देना यार। <laughs> जेई वाले मैथ वाले को तो हो ही जाता है समझ, लेकिन बायो वाले को बड़ा दिक्कत है, इसलिए थोड़ा सा आराम आराम से संभाल के चला रहे हैं। देखो ये टू को क्या करते हैं, बाहर खींच लेते हैं, इतना बाय टू, और मैथ वाले थोड़ा टू एक्स स्पीड में भी चला सकते हैं इसको। तो चलो अब इसको ये टू तो बाहर खींच लिए, ठीक है। अब यहाँ अंदर में क्या बच गया टर्म, जीरो से कैपिटल टी तक one minus cos two omega T, और ये बचा ना, तो टोटल के साथ टर्म है कौन सा, डी टी, प्लस ये दो को नीचे से यहाँ बाहर खींच लेते हैं साइन फाई, और यहाँ बटे में क्या है टू है, और ये देखो आप two sine theta into cos theta, two sine theta into cos theta, तो ये अंदर में टर्म क्या बन गया, हाँ two sine theta into cos theta बन गया ये साइन टू थीटा यानी कि टू ओमेगा टी, चूँकि फार्मूला होता है भाई two sine theta into cos theta बराबर साइन टू थीटा ना, इसी फार्मूला का यूज़ किए हम लोग। तो चलो देखो ये ऐसा हो गया, और उसके बाद यहाँ क्या बच गया डी टी, तो थोड़ा सा हल्का हुआ होगा बोझ, लेकिन अभी भी बाकी है बहुत सारा चीज़। पावर बराबर I naught E naught by क्या ये, और इधर बच गया कॉस फाई बाय क्या टू, तो ये डी टी टर्म इसके साथ भी, यानी ये वाला इंटीग्रेशन भी इसके साथ लग जाएगा एक बार। तो इंटीग्रेशन ये वन डी टी जीरो से लेके कैपिटल टी तक, ठीक है, तो वन इंटू डी टी तो ये डी टी ही रह गया ना। अच्छा वन जब डी टी से गुना हो जाएगा, वन जब डी टी से गुना होगा तो डी टी रहेगा, एक गुना डी टी डी टी हो गया ना, ना एक गुना डी टी डी टी ही रह गया, तो ये टर्म इससे भी लग गया आकर के। अच्छा उसके बाद माइनस क्या लेते हैं, इस वाले टर्म के साथ भी इंटीग्रेशन होगा जीरो से लेके कैपिटल टी तक, ये हो गया कॉस टू ओमेगा टी। अच्छा और इसके साथ भी क्या है डी टी, और इधर प्लस ये है साइन फाई बटे क्या टू, तो ये साइन टू ओमेगा टी ना, तो साइन इतना का इंटीग्रेशन अगर करेंगे तो साइन इतना का इंटीग्रेशन होता है minus cos two omega T और बाई ये जो कोफिशिएंट है टू ओमेगा, डिवाइड हो गया, इसका इंटीग्रेशन हो गया।
कहाँ से कहाँ तक हो गया, जीरो से लेके कैपिटल टी तक, ठीक है। यार इसको थोड़ा, हाँ चलो इसको ऐसे ही रहने दो, रहने दो, हटा। तो ये दोनों मेन ब्रैकेट है, ठीक है। अच्छा चलो, तब इसमें हमको और भी आगे काम करना पड़ेगा। तो I naught E naught by ये टी, ये कॉस फाइव बाई टू, ये जीरो से यहाँ तक, ये डी टी टर्म इसके साथ लग गया, इसका अलग इंटीग्रेशन करना है, इसका अलग इंटीग्रेशन करना है, साइन फाइव बाई टू और ये इतना का minus cos two omega T अब बाई क्या टू ओमेगा, ये ऐसे डिवाइड हो जाता है। अब हमको इसको आगे बढ़ाना पड़ेगा, लेकिन अब एक काम करते हैं, बढ़ाने के लिए हमको थोड़ा सा जगह चाहिए, तब हम इस वाले पोर्शन को यहाँ ऊपर में लिखते हैं, मिटा रहे हैं टोटल, इसको यहाँ लिखा रहेगा, फिर उसके बाद आगे सॉल्व करते हैं। इसका स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट से, आगे बात करते हैं इसी में। हम्म, अब देखा जाए यहाँ के बाद कैसे इसको सॉल्व करेंगे, तो पावर बराबर हो गया I naught E naught by T. अच्छा, उसके बाद इधर हो गया क्या, ये कॉस फाइव बाई टू, ये डी टी का इंटीग्रेशन टी, लिमिट जीरो से लेके कहाँ तक, कैपिटल टी तक, माइनस, उसके बाद ये वाले टर्म का करेंगे तो कॉस इतना का साइन टू ओमेगा टी, अब बाई क्या, ये कोफिशिएंट, टाइम का जो कोफिशिएंट है, टाइम के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं तो इसका कोफिशिएंट जो है टू ओमेगा, या यूँ कहे इस टोटल एंगल का डिफरेंशिएशन से डिवाइड करना पड़ता है, तो एट टी का एट, फाइव टी का इतना, इतना का इतना का टू ओमेगा टी का टू ओमेगा टी का डिफरेंशिएशन करोगे तो कितना आएगा टाइम के रिस्पेक्ट में, टू ओमेगा। अच्छा ना, तो या बायो वाले सिर्फ ये याद रखेंगे, जिसके रिस्पेक्ट में कर रहे हैं उसके साथ और कुछ भी है एंगल में अगर, तो उसको डिवाइड कर देना होता है, बायो वाले इतना से काम चल जाएगा उनका। अच्छा देखो अब क्या है, आगे बात करते हैं, तो ये हम लोग इत-, कॉस इतना का साइन इतना, अब बटे क्या टू ओमेगा। अच्छा लिमिट बैठा दिए जीरो से लेके टाइम पीरियड तक। अब प्लस में इधर क्या है टू ओमेगा और माइनस बाहर निकल जाएगा, चाहे तो इसको हम लोग बाहर निकाल सकते हैं, नहीं तो ये हो जाएगा माइनस साइन फाइव बाय दो और दो मिलके चार ओमेगा। अच्छा ये माइनस प्लस बाद में क्या हो जाएगा, ये माइनस बाहर आ जाएगा, तो ये माइनस इस प्लस को यहाँ टोटल क्या हो जाएगा सामने में माइनस टर्म ना, माइनस बाहर आया ना भाई, ये माइनस टर्म है ना, इसको गुना करके यहाँ माइनस बना देगा ना। अच्छा उसके बाद यहाँ पर लिमिट हम लोग क्या बैठाएंगे, कॉस टू ओमेगा टी का जीरो से लेके कैपिटल टी तक, ठीक है, तो बैठाते हैं। चलो तो पावर बराबर देखो I naught E naught by T into यहाँ हो गया cos phi by two into ये हो गया कितना, upper limit minus lower limit, ठीक है। अच्छा, बस यही टर्म बचेगा, बाकी इधर सब खत्म हो जाएगा। देखो आप यहाँ पे एक बार क्या डालते हैं, क्या करते हैं, अपर लिमिट डालते हैं, तो sine two omega into time period और बटे टू ओमेगा, ठीक है, माइनस एक बार लोअर लिमिट डालेंगे तो ये क्या हो जाएगा, साइन टाइम यहाँ पे जीरो डालेंगे तो ये जैसे जीरो बैठाएंगे तो ये टोटल टर्म तो जीरो, ये टाइम के जगह पे जैसे टी है ना वैसे इसके जगह पे यहाँ क्या जीरो बैठाएंगे, अरे यार टू ओमेगा इंटू ज़ीरो बटे क्या, हाँ क्या आते हैं टू ओमेगा, यही ना। अच्छा चलो ठीक है हटाओ। उसके बाद minus sine phi by four omega into <clears throat> यहाँ पर देखो तो क्या बैठाएंगे एक बार, cos two omega into T के जगह पे क्या upper limit time period minus zero वाले टर्म को बैठाएंगे तो cos two omega into zero हुआ। अच्छा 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 अच्छा, उसके बाद पावर बराबर I naught E naught by T into cos phi by two into क्या कैपिटल टी। अच्छा माइनस यहाँ पे देखो तो क्या टर्म बच गया, sine two omega into time period का क्या फार्मूला होता है, two pi by omega, time period का फार्मूला टू पाई बाय क्या, टू पाई बाय ओमेगा, और यहाँ टू ओमेगा ऐसे ही रह गया। अच्छा उसके बाद माइनस ये ज़ीरो सारा टर्म हो जाएगा तो साइन जीरो बटे क्या टू ओमेगा, अच्छा minus sine phi by four omega, अच्छा into cos two omega into क्या टाइम पीरियड होता है two pi by omega minus ये हो गया कॉस ज़ीरो, ज़ीरो इन सबसे मल्टीप्लाई होके क्या हो गया ज़ीरो। अच्छा अब देखो अब आसानी से हो जाएगा, धीरे धीरे आ जाएगा जल्दी। पावर बराबर I naught E naught by time period और इधर हो गया T cos phi by two, ये इसे मल्टीप्लाई कर दिए T cos phi by two minus यहाँ पे देखो तो ओमेगा और ओमेगा कैंसिल, तो ये हो गया फोर पाई, ये हो गया sine two into two four pi और बटे क्या two omega minus sine zero का मान होता है क्या ज़ीरो बटे टू ओमेगा। अच्छा उसके बाद हम्म, इधर क्या डालते हैं तो जीरो बटे टू ओमेगा तो ये तो जीरो ही हो गया ना, माइनस साइन फाइव बटे कितना फोर ओमेगा गुना में यहाँ देखो ओमेगा और ओमेगा कैंसिल, तो ये हो गया कॉस दो और दो फोर पाई, ठीक है, माइनस कॉस जीरो का मान होता है वन। अच्छा, उसके बाद ये ब्रैकेट क्लोज, अब धीरे धीरे ये छोटा होता चला जाएगा, पावर बराबर I naught E naught by T into T cos phi by two minus sine four pi का मान होता है जीरो, साइन अगर टू पाई, साइन अगर टू पाई हो, फोर पाई हो, six pi, eight pi, even number में साइन अगर दो पाई, साइन चार पाई, दो sine six pi, sine eight pi, sine ten pi, sine twelve pi, ये सब जीरो होता है, ठीक है। तो मैथ वाले जब समझ रहे होगे, बायो वाले अपने दोस्तों से कंफर्म कर ले <laughs> जान ले आप लोग एक बात और क्या। तो ये हो गया आपको आ, ये टोटल का मान इसका क्या हो गया ज़ीरो, ठीक है। अब बटे टू ओमेगा माइनस ये तो हो गया क्या ज़ीरो, ज़ीरो बटे एनीथिंग ज़ीरो, और यहाँ भी ज़ीरो बटे एनीथिंग हम लोग क्या कर सकते हैं ज़ीरो कर सकते हैं, लेकिन एक स्टेप चले गए, minus sine phi by four omega into cos इतना है ना। तो अब अभी एक बात और देखो, कॉस ज़ीरो होता है वन, कॉस टू पाई यानी कि तीन सौ साठ डिग्री, तो कॉस टू पाई भी होता है वन, कॉस फोर पाई भी होता है वन, कॉस सिक्स पाई भी होता है वन, कॉस एट पाई भी होता है वन, कॉस टेन पाई भी होता है वन, कॉस ट्वेल्व पाई भी होता है वन, कॉस फोर्टीन पाई भी होता है वन। जिस तरीके से sine two pi, four pi, eight pi, six pi है, ट्वेल्व पाई, टेन पाई होता है ज़ीरो, उसी तरीके से ये हो जाता है क्या वन। तो ये इसका वैल्यू हो गया वन माइनस क्या वन। तो कहानी उधर का भी आप समझ रहे हो क्या होने वाला है। तो पावर बराबर हो गया I naught E naught by क्या T, time period into T cos phi by two minus ये सारा टर्म हो गया ज़ीरो। अच्छा, और ये एक में से एक गया तो ये भी क्या हो गया ज़ीरो, तो minus sine phi by four omega into one minus one क्या ज़ीरो। अच्छा, तो पावर बराबर I naught E naught by T into T cos phi by two. अब बाकी ये सारा टर्म तो ज़ीरो हो गया गुना होकर के, ये भी ज़ीरो हो गया, तो ये सब घट रहा है तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ा। तो यहाँ तक आए हम लोग। अच्छा, उसके बाद आगे और भी सॉल्व कर लेते हैं, थोड़ा सा जगह है तो ठीक है, यूज़ कर लेते हैं इसको। तो यहाँ पे हम लोग चाहें तो फिर इतना टर्म लिख दिए। अब देखो तो आप टाइम पीरियड टाइम पीरियड कट जाएगा, टी और टी कट जाएगा, टी और टी ऊपर नीचे से कटेगा। देयरफॉर क्या बोलते हैं, जो पावर बराबर आया वो मेरा अभी तक कितना आया, तो यहाँ पर ये कट जाएगा तो पावर बराबर हो जाएगा I naught E naught, I naught E naught और कॉस फाई टोटल के बट्टे में क्या है दो, I naught E naught cos phi, अब बटे क्या टू, टी टी तो कट गया ना, तो ये इतना आया, तो ये हम लोग ऐसा लिख सकते हैं। तो यहाँ तक भी चलेगा देखना, लेकिन अच्छे तरीके से पूरे टर्म में लाते हैं तो पावर बराबर आई नॉट और क्या बोलते हैं बाय रूट टू गुना E naught by root two I into cos phi. ये क्या कर दिए हम भाई, अरे ये दो को देखो आई नॉट ऊपर में है, ई नॉट ऊपर में है, कॉस फाई ऊपर में, लेकिन ये दो को रूट टू गुना रूट टू कैसे लिख दिए? हाँ, रूट टू गुना रूट टू टू होता है, root five into root five five होता है, root six into root six क्या ये जानते हो कि नहीं? टेंथ क्लास का चीज़ है भैया, एक बार क्या बोलते पता होना चाहिए सब चीज़। खैर ठीक है, तो ये आई नॉट बट्टे रूट टू याद होगा, लास्ट क्लास में हम लोग हम लोगों ने पढ़ा था, I naught by root two I R M S कहलाता है, E naught by root two E R M S कहलाता है। तो पावर बराबर आई नॉट बाय रूट टू क्या हो गया, I R M S into E naught by root two क्या हो गया, ई आर एम एस, ये मेरा क्या है कॉस फाई। तो ये देखो ये वाला टर्म है, एन सी ई आर टी के बुक में इसको लिखा हुआ मिल जाएगा तुमको आई एम, ठीक है, और इसको लिखेगा ई एम, मतलब समझ जाना आई एम लिखा हुआ तब भी ये रूट मीन स्क्वायर करंट है, और ई एम लिखा हुआ है तो रूट मीन स्क्वायर वोल्टेज है ये, ठीक है, ई एम एफ है। और यहाँ ये जो टर्म आया ना, ये जो कॉस फाई, ये टोटल ये जो कॉस फाई है, इस कॉस फाई को हेयर हेयर कॉस फाई जो है ना, इसको बोला जाता है क्या मालूम, power factor, power factor. एक बार पहले तो आप स्क्रीनशॉट लो इसका, स्क्रीनशॉट लो इसका, लो फटाफट से स्क्रीनशॉट लिए, स्क्रीनशॉट। चलो देखो आप आगे बात करते हैं। अभी अभी हम लोगों ने कैलकुलेट किया वहाँ ना, क्या कैलकुलेट किया, पावर बराबर I R M S E R M S cos phi, ठीक है। अच्छा ठीक है, चलो ये तो कैलकुलेट हो गया। ये इसमें क्या है भाई, power factor. अच्छा याद होगा करंट का जो फेज लिया था हमने, आई बराबर I naught sine omega T plus phi, और ई एम एफ का ई बराबर E naught sine omega T, तो इसीलिए यहाँ पर फाई टर्म आया कॉस फाई के साथ, ठीक है। अगर मान लिया जाए दोनों का फेज हमने सेम ले लिया होता, आई बराबर I naught sine omega T और करंट के लिए और ई एम एफ के लिए ई बराबर E naught sine omega T, तो फिर दोनों का फेज सेम होता तो फिर फाई का मान जीरो हो जाता वहाँ पे। तो ये फाई अगर जीरो होता तो कॉस फाई का मान क्या आ जाता, वन, power factor वन हो जाता उस स्थिति में ना। अच्छा एक बात और ध्यान में रखना आपको, ठीक है, क्या चीज़ कि एन सी ई आर टी जो है, एन सी ई आर टी क्या बोलते हैं, आ, क्या करता है, जैसे कि पावर बराबर अभी हमने क्या कैलकुलेट किया था, I naught by root two into E naught by root two calculate किया था ना, रूट टू इंटू क्या, कॉस फाई। तो एन सी ई आर टी के बुक में ये जो आई आई नॉट है ना, इस आई नॉट को I am, यानी कि ये तो मैक्सिमम करंट होता है ना, पीक करंट या मैक्सिमम करंट, तो I am, और ये जो ई एम एफ है ना, मैक्सिमम ई एम एफ, इसको वी एम से लोग डिनोट करते हैं, यानी कि मैक्सिमम वोल्टेज। तो अगर कहीं पर ये सब लिखा रहे I M by root two I into क्या, V M by root two I into क्या, कॉस फाई, तो आप समझ लेना कि ये क्या बोलते हैं मैक्सिमम करंट बटे रूट टू और मैक्सिमम वोल्टेज बटे रूट टू, तो पावर बराबर क्या, इतना बटे रूट टू, यानी कि ये मेरा क्या है, आई आर एम एस है और ये मेरा ई आर एम एस है, और आप बराबर कॉस फाई। तो कभी-कभी ऐसे भी लिखा रहता है, पावर बराबर ये, ये ना लिखा रहे तो आई ई कॉस फाई, तब भी आप समझ लेना कि वही है, ये रूट मीन स्क्वायर करंट और ये रूट मीन स्क्वायर वोल्टेज या ई एम एफ है, ठीक है, यानी कि एवरेज वैल्यू ऑफ करंट और एवरेज वैल्यू ऑफ क्या, ई एम एफ, और ये कॉस फाई है, ठीक है। एक रिलेशन आपको मैंने लास्ट के क्लास में बताया था, आपको याद होगा, जो कि आई आर एम एस बराबर आई नॉट बाय क्या, रूट टू। इसी इक्वेशन को एन सी ई आर टी में ऐसे भी लिखता है, आई आर एम एस बराबर क्या, I am बटे रूट टू, या फिर सिंपली आई बराबर क्या, I am बटे क्या, रूट टू, ये, ये, ये इस तरीके से लिखता है, ठीक है। आई नॉट के जगह पे कहीं कभी I am भी लिख देता है, यानी कि मैक्सिमम करंट, ठीक है। अच्छा, और ई एम एफ की बात करें तो ई एम एफ बराबर ई आर एम एस बराबर ई नॉट बाय क्या, रूट टू, ये तो हम लोग बताते हैं। और ई आर एम एस बराबर एन सी आर टी क्या करता है, वी एम बटे क्या, रूट टू भी लिख देता है, ठीक है, यानी कि मैक्सिमम वोल्टेज, वो तो वही है, मैक्सिमम वोल्टेज ही मेरा पीक वोल्टेज है, ठीक है। तो ऐसे भी लिखा रहेगा तो कोई आप कंफ्यूजन में मत पड़ना, वी एम बटे क्या, रूट टू, ऐसे भी लिखा रह सकता है, ऐसे भी लिखा। बस मेन आपको यही ध्यान रखना है कि आर एम एस वैल्यू जो है वो बराबर, अ, पीक वैल्यू, पीक वैल्यू, अ, बटे क्या, रूट टू होता है, पीक वैल्यू बटे क्या, रूट टू। अगर R M S value current का तो पीक वैल्यू करंट का बटे रूट टू, अगर R M S value voltage का तो बराबर R M peak value voltage का बटे क्या, रूट टू। इसको ध्यान में रखना आप खाली। चलो ठीक है, फिर स्क्रीनशॉट ले लो इसका, लिए। चलो उम्मीद करते हैं कि पावर वगैरह, एवरेज पावर वगैरह के बारे में आपको जानकारी हो गया होगा। नेक्स्ट क्लास में हम लोग जो है बात करेंगे purely resistive, purely inductive, purely capacitive circuit के बारे में, यानी कि AC voltage applied to a resistor, to a capacitor, to a inductor, ये सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे, ठीक है। फिर आगे फिर फेजर डायग्राम, ये सब सारा चीज़ समझते चले जाएंगे, ठीक है। फिर मिलते हैं अगले वीडियोज़ में। अगर पसंद आया हो तो इसको लाइक ज़रूर कर देना, और हाँ, बायो वाले इंटीग्रेशन का वीडियोज़ देखो आप, ठीक है। फिर बाय बाय।